आचार्य थे, इसमें कोई संदेह नहीं। सुबंधु की तरह से वो उनका जो इम्पैक्ट है, प्रभाव है, वो भरत मुनि के बाद सबसे ज्यादा असर पूरे नाट्यशास्त्र के विवेचन में अगर आता है 2000 साल में तो कोहल का आता है। उनकी भी किताब नहीं मिलती है। उसका रेफरेंस बाद के आथर्स बताते हैं कि कोहलियम नाट्यशास्त्रम, कोहल का लिखा हुआ नाट्यशास्त्र नाम से किताब इनकी थी, तो वो तो लुप्त हो गई है। और जो मैनुस्क्रिप्ट एक मिलता है कोहलियम नाम से, कोहलियम नाट्यशास्त्र नाम से, वो बहुत बाद का है। और वो इतना बाद का है कि लगता नहीं है कि ये भरत मुनि के किसी कंटेम्प्रेरी ने लिखा होगा। उसमें उसमें दसवीं ग्यारहवीं शताब्दी के समय के जो लोकनाट्य लोक नृत्य हैं उन वो भी आ गए हैं, तो वो बहुत लेटर है, वो भी अच्छी तरह से उसको एडिट करके छपाया जाना चाहिए। वो मैसूर की लाइब्रेरी में और मद्रास की लाइब्रेरी में, मैनुस्क्रिप्ट लाइब्रेरीज में वो है, तो उसका रेफरेंस मैं कहीं होगा तो दे दूंगा। बाकी कोहल और दत्तिल, धूर्तिल, धूर्तित या धूर्तिल भी छपा हुआ है, इनके नाम दो तीन जगह नाट्यशास्त्र में भी आते हैं। आखिरी अध्याय में भरत मुनि कहते हैं, भरत मुनि नहीं कहते हैं, ये वहाँ लिखा हुआ है कि कोहल आदि वत्स शांडिल्य धूर्तित या दत्तिल आदि ने नाट्यशास्त्र लिखा है। तो अब ये उससे एक तो ये लगता है कि इन लोगों का जो कंट्रीब्यूशन है वो जो नाट्यशास्त्र हमको मिल रहा है इस समय, जो जो एग्जिस्टेंट टेक्स्ट है, एक्सटेंट टेक्स्ट है नाट्यशास्त्र का, वर्तमान में जो उपलब्ध संस्करण है उसमें इन इनके लिखे हुए पैसेजेस जुड़ गए हैं कहीं कहीं, और इसीलिए ये लाइन भी अंत में जोड़ दी गई है कि इन लोगों ने कंट्रीब्यूट किया, इन लोगों ने नाट्यशास्त्र लिखा। और भरत मुनि एक लाइन और वहां कहते हैं कि मैंने जितना मुझे विवेचन करना था कर दिया है, जो इसमें से छूट गया है वो मेरा शिष्य कोहल बताएगा। तो शेषम उत्तर तंत्रेण कोहलस्तु करिष्यति, ये उसमें लाइन आती है नाट्यशास्त्र के आखिरी अध्याय में भरत मुनि कहते हैं। तो उत्तर तंत्र माने जो एक तरह से पोस्ट नाट्यशास्त्र, नाट्यशास्त्र का उत्तर भाग वो कोहल लिखेगा, ये वो बता गए कि तुम लिख देना, मैंने जो छोड़ दिया है। तो ये कोहल ने लिखा था, ये भी चर्चा आती है, वो मिलता नहीं है। कोहल का महत्व बहुत ज्यादा है क्योंकि भरत मुनि ने जो माइनर ड्रामाज जिनको अंग्रेजी में कहते हैं, हालांकि माइनर और मेजर नहीं कहना चाहिए संस्कृत के हिसाब से, वहाँ मेजर माइनर के हिसाब से डिस्टिंक्शन अंतर नहीं किया जाता, और बाद में उपरूपक उनको कहा गया है, शुरू में तो उपरूपक भी नहीं कहा गया था। तो दस रूपक हैं और उनके अलावा और भी कई रूपक हो सकते हैं जो छोटे छोटे फॉर्म्स ऑफ ड्रामा हो सकते हैं, थोड़े स्मॉल उनका छोटा कलेवर हो सकता है, लघु कलेवर वाले हो सकते हैं, एक अंक के हो सकते
सर आपकी आवाज नहीं।
हैं। ये कोहल का जो महत्व है वो उपरूपकों के विवेचन के कारण है। जो दस रूपक हुए, उनके अलावा बहुत सारे रूपक के जो फॉर्म्स हैं वो प्रचलित थे और लोक में प्रचलित बहुत थे। तो भरत मुनि ने कहा कि मैंने जो क्लासिकल थिएटर है उसका विवेचन किया है, रूपक का विवेचन मैंने किया है। जो भरत मुनि का जो पूरा प्रस्थान है वो बहुत ही भव्य उदात्त रंगमंच है एक तरह से उसमें। और नाटक, प्रहसन, ये सब जो ग्रांड थिएटर है, ग्रांड नैरेटिव है, उस, उसके ये फॉर्म्स हैं। उसके अतिरिक्त कुछ लोक में बहुत पहले से नाटक खेले जाते रहे होंगे, मेले ठेले में, गाँव में, देहातों में। और भरत मुनि ने कहा कि उनको मैं नहीं बता रहा हूँ, मेरे शिष्य लोग उनको देख करके समझते रहते रहेंगे और उनको बताते रहेंगे। उनको मतलब शास्त्र में कैटेगराइजेशन उनका किया जाए। तो उनमें से भरत मुनि ने कहा कि नाटिका बहुत लोकप्रिय है, वो वो लगभग नाटिका ऐसा कि वो क्लासिक, क्लासिकल थिएटर ही उस एक तरह से है, क्योंकि नाटक और प्रकरण ये दो जो बड़े फॉर्म्स हैं उनके कॉम्बिनेशन से छोटा सा एक रूपक प्रकार नाटिका बनता है। तो वो शायद हमने बताया होगा, अगर कभी दस रूपक पर हमने बोला हो आपके यहाँ, दस रूप, दस रूपकों पर बात हो गई है जो,
आपका सर एक बहुत ही प्यारा लेक्चर है जो मैंने पूरा पूरा सुना है।
हाँ वो दस रूपकों के बारे में मैंने उसमें बताया है। तो ये जो दस रूपक हैं ये तो आपको जानना ही चाहिए। और नाटिका उसी के साथ भरत मुनि ने बता दिया है कि उनसे मिलता जुलता है कि ये फॉर्म है, इसको मैं बता देता हूँ। बाकी जो उसको संकीर्ण रूपक भी कहा गया, संकीर्ण माने इनके कॉम्बिनेशन से बहुत सारे दूसरे फॉर्म्स जनरेट होते हैं, बनते हैं। ये भरत मुनि का आइडिया था कि ये जो नाटक प्रकरण प्रहसन बाण समवकार डिम यह मृग अंक वीथी, ये दस रूपक प्रकार हैं, इन्हीं से दूसरे फॉर्म्स जनरेट होते हैं, दूसरे अवान्तर अन्य रूपक प्रकार उससे उत्पन्न होते हैं। उनमें से नाटिका खूब लोकप्रिय हुई तो उसको मैं बता देता हूँ, बाकी लोक में प्रचलित हैं तो मेरे शिष्य उनको अध्ययन करें, बताएँ। उसमें से एक का भरत मुनि के उसमें नाट्यशास्त्र में जिक्र भी और भी आता है नाटिका के अलावा, शिल्पक। तो शिल्पक जो है वो भरत मुनि के शिष्य करने लग गए बिना उनके आदेश के, सलाह के, और उससे उनको शाप मिला। ये नाट्यशास्त्र के अंतिम अध्याय में शाप और शाप से मुक्ति के एपिसोड आते हैं, उसमें बताया गया, क्योंकि उसमें थोड़ा गंवारूपन था और हँसी उड़ाई गई थी मुनियों की, और मुनि लोग नाराज हो गए। वो शिल्पक उसी प्रकार का रूपक है। ये सब लोकनाट्य जैसे थे और समाज के निम्न वर्ग के पात्र इनमें बहुत आते हैं। तो ये जिनको बहुत विस्तार से देखना हो, उपरूपक शीर्षक मेरे नाट्यशास्त्र विश्वकोश में देख सकते हैं। उसमें कम से कम 40-45 उपरूपकों के बारे में विस्तार से मैंने डिटेल दिया है।
और उनके सबके लक्षण ये माना गया कि कोहल ने सबसे पहले स्टैंडर्ड लक्षण उनके दिए। इसलिए जितने हम ये उपरूपकों के लक्षण पढ़ते हैं, वो लगता है कि वो आचार्य जो भी इनके लक्षण उद्धृत कर रहा है, वो कोहल के ही हैं। कहीं तो नाम वो लेते हैं कि कोहल ने इसका लक्षण ये दिया है। जैसा अभिनव गुप्त कोहल आदि का नाम, कोहल का नाम लेकर के ही बताते हैं कि कोहल ने ये लक्षण दिए हैं। तो कोहल सबसे बड़े आचार्य हुए जो दस रूपकों के अलावा जो दूसरे रूपक हैं, जिनको आप लोकनाट्य से मिलते जुलते प्रकार भी कह सकते हैं। और लोकनाट्यों पर चूँकि चर्चा पूरी आपके यहाँ शायद नहीं हुई है और कुछ अलग अलग लोकनाट्यों पर तो व्याख्यान हो ही गए हैं, लेकिन उस पर एक चर्चा इस दृष्टि से होनी चाहिए कि जो उपरूपक हैं, चालीस पैंतालीस जो उपरूपकों के नाम मिलते हैं, वो लोकनाट्यों से कितने मिलते जुलते हैं। और उनमें से कुछ ये सेलिब्रेटेड नेम बहुत प्रसिद्ध नाम है कोहल नाट्यशास्त्र परंपरा में।
सर जी सर।
और दूसरे ये है कि बहुत सारे जो, बहुत सारे तो नहीं, लेकिन दो एक नाटककार कोहल का नाम लेते हैं। ये बहुत ही इंटरेस्टिंग है कि कुछ नाटककार ऐसे हैं जो भरत मुनि को कैरेक्टर बना देते हैं। जैसे कालिदास विक्रमोर्वशीयम में भरत मुनि को एक कैरेक्टर के रूप में सामने रखते हैं कि वो एक थिएटर डायरेक्टर है भरत मुनि और वो एक लक्ष्मी स्वयंवर नाम का एक नाटक वो करा रहे हैं स्वर्ग में इंद्र के सामने और उर्वशी उसमें नायिका हीरोइन है। तो अब वो उर्वशी जो है इस बीच नाटक इधर चल रहा है और उस बीच वो पुरुरवा के प्रेम में पगला गई है। तो रिहर्सल में वो पुरुषोत्तम जहाँ कहना है उसकी जगह वो पुरुरवा कह जाती है। तो भरत मुनि तो बहुत आग बबूला हो जाते हैं। उनका कहना है कि ये क्या तमाशा है, भाई सात्विक अभिनय करना चाहिए तुमको, उस भूमिका में डूब जाओ और तुम अपने यार के ध्यान में डूबी हुई हो, पुरुरवा के ध्यान में तुम निकल जाओ हमारे यहाँ से, अधपतित हो जाओगी तुम स्वर्ग से। तो इंद्र जो उर्वशी से बहुत सहानुभूति रखते हैं, वो जाके वहाँ रोती गाती है तो इंद्र कहते हैं कि तुम अपने प्रेमी के पास जाकर आराम से रहो, अच्छा ही है, मैं तुमको इजाजत देता हूँ। तो पुरुरवा तो शाप का उल्टा असर होता है। वो कालिदास एक तरह से मजाक करते हैं भरत मुनि के साथ भी, कि उन्होंने शाप दिया, उस, उस वो वरदान हो गया उर्वशी के लिए कि वो अपने प्रेमी के पास जाकर के मिल गई। और बहुत सारे मोटिव्स वो भरत मुनि के भी उलट देते हैं इसीलिए, क्योंकि कालिदास अपने आप में बड़े जीनियस हैं और नाट्यशास्त्र उन्होंने खूब अच्छी तरह पढ़ रखा है। तो अगर आप बारीकी से नाट्यशास्त्र पढ़ें और फिर ये विक्रमोर्वशीयम पढ़ें तो उसमें आप देखेंगे कि बहुत सारे मोटिव्स नाट्यशास्त्र के उसमें एम्बेडेड हैं, उसमें पिरोए हुए हैं और कई जगह उन्होंने जानबूझ करके उलट दिया है। जो भरत मुनि कह रहे हैं उससे ठीक उल्टा वो कराते हैं कि थोड़ा मजाक भी करते हैं कि ठीक है आपने निर्देश दिया है, हम कुछ और तरह से करा देंगे।
तो इस पर भी कालिदास और नाट्यशास्त्र शीर्षक से आपको कहीं मिल जाएगा, कुछ तो नाट्यशास्त्र विश्वकोश में मिल जाएगा, कुछ मेरी दो एक दूसरी किताबें हैं उनमें भी मिल जाएगा। क्यों तो कालिदास का नाट्यशास्त्र से जो रिलेशन है, भास का तो बड़ा इंट्रीगिंग रिलेशन है भरत मुनि के नाट्यशास्त्र से, लेकिन कालिदास का बहुत सीधे सीधे इंटरलिंक है, संबंध है नाट्यशास्त्र से बहुत गहरा, लेकिन उस तरह का नहीं है कि वो आँख मूंद करके भरत मुनि के निर्देश मान रहे हैं, वो सब जानते हैं और फिर कुछ अपना सोच करके वो भरत मुनि को जैसे रिस्पॉन्ड करते हुए कुछ अपना वो बनाते हैं। तो ये भरत मुनि वहाँ थिएटर डायरेक्टर हैं उसमें, और राजशेखर का एक नाटक है उसमें बाल रामायण, उसमें कोहल थिएटर डायरेक्टर के कैरेक्टर में आते हैं। तो अच्छा ये बड़ा इंटरेस्टिंग है क्योंकि राजशेखर ने लोकनाट्यों का बहुत जिक्र किया है और अपने नाटकों के अंदर लोकनृत्य करवा दिए हैं। चरचरी फोक डांस है, ग्रुप डांस है, वो उनके कर्पूर मंजरी में होता है, पुत्तली का नाट्य उनके नाटक में होता है। तो वो बड़े एक्सपेरिमेंटल आथर हैं दसवीं शताब्दी के संस्कृत नाटक के। ये आपको बताया गया होगा जो संस्कृत नाटककार हैं उनके बारे में जानकारी। और राजशेखर के बहुत पॉपुलर नाटक हुए, खेले जाते हैं, संस्कृत में भी हम लोगों ने खेले, बहुत अच्छे नाटककार हैं। तो उन्होंने ये इसलिए किया कि उनको मालूम था कि भरत मुनि तो क्लासिक की बात करते हैं, क्लासिकल थिएटर की बात करते हैं, जो भव्य उदात्त रंगमंच है उसकी बात करते हैं, और जो कोहल हैं वो जो लोकनाट्य परंपराएं हैं उनके बड़े प्रवक्ता हैं, उनके एक्सपोनेंट वो हैं कोहल। तो मैं चूंकि लोकनाट्यों के मोटिव्स ले रहा हूँ अपनी कृतियों में, इसलिए मैं अपना नाटक के भीतर नाटक दिखाना है या कैरेक्टर मुझे दिखाना है कोई, तो मैं उसको कोहल को कैरेक्टर के रूप में वहाँ खड़ा कर दूंगा, ये वो करते हैं। तो ये नाट्यशास्त्र से कैसी एक तरह से रिश्तेदारी है, संबंध है संस्कृत के आथर्स के, संस्कृत के नाटककारों के, ये आप देखते हैं। तो कोहल के बारे में आचार्य तो बहुत जानते हैं, ये आपको मेरी किताब में मिल जाएगा कि कितने नाट्यशास्त्र के आचार्य जो कोहल को साइट करते हैं, उनकी किताब उनके पास है, उस पर वो डिपेंड करते हैं, क्योंकि भरत मुनि के बाद कोहल सबसे बड़े अथॉरिटी है। और केवल उपरूपकों पर ही नहीं, बहुत सारी कैटेगरीज पर कोहल का मत उद्धृत किया जाता है कि भरत मुनि ने तो ये कहा, लेकिन कोहल उसके बाद ये कहते हैं। बहुत आदर उनका है कि वो बड़े चिंतक के रूप में भी, महान आचार्य के रूप में भी उनको साइट किया जाता है और कई विषयों पर उनके मत उद्धृत होते हैं।
नाट्यशास्त्र की कई कैटेगरीज के बारे में। उस पर आगे मैं थोड़ा और शायद कहूँगा। कुछ और जो आथर्स छूट गए हैं इसमें, वो शिलाली बहुत बड़े आचार्य कोई हुए, उन्होंने नटसूत्र लिखा था। तो हिस्ट्री ऑफ़ नाट्यशास्त्र जब आप पढ़ें अगर, नाट्यशास्त्र की जो ट्रेडिशन है उसके आचार्यों की तो शिलाली तो उसमें बिल्कुल लैंडमार्क है, <coughs> क्योंकि जो नाट्यशास्त्र हमको मिलता है उसके कम से कम 300 साल पहले 200 साल पहले नटसूत्र शिलाली लिख गए थे। पाणिनि ने ज़िक्र किया है। तो पाणिनि से पहले, पाणिनि का समय फिफ्थ सेंचुरी बीसी मानते हैं, और हो सकता है उसके भी कुछ पहले के हों। तो पाणिनि ने अपने एक सूत्र में नटसूत्र का ज़िक्र किया है, पाराशर्य शिलालिभ्याम भिक्षु नट सूत्र यो। तो ये शिलाली ने नटसूत्र कोई किताब लिखी थी, पाणिनि हमको सूचित करते हैं। नटसूत्र नटों के लिए जो सूत्र ग्रंथ है, नटों के लिए जिसमें मैक्सिम्स उपदेश दिए गए हैं, ऐसी कोई पुस्तक उन्होंने लिखी थी, वो नहीं मिलती है। और शिलाली यज्ञ के एक आचार्य के रूप में वैदिक साहित्य में उनका उल्लेख होता है। वो वैदिक ऋषि हैं एक तरह से, is a seer. तो यज्ञों के साथ जब नाटक होते थे बहुत प्राचीन काल में, तो उन नाटकों के लिए इन्होंने कोई टेक्स्ट, सूत्र का ग्रंथ लिखा होगा उस समय। बहुत हो सकता है बहुत पुराना है कोई हो, क्योंकि इसकी उत्तर सीमा है, कम से कम पाणिनि के पहले तो लिखा ही गया होगा, क्योंकि पाणिनि इसके बारे में जानते हैं। अब कितने पहले का है नहीं कह सकते। शिलाली चूँकि वैदिक ऋषि हैं तो और भी बहुत पहले का होगा। तो उतनी पुरानी नाट्यशास्त्र के आचार्य की परंपरा है। एक तो शिलाली है, उसका कोई सूत्र अब हमको नहीं मिलता, उस किताब के बारे में और कुछ नहीं मिलता, केवल नाम पाणिनि एकमात्र सोर्स है हमारे लिए जो बताते हैं कि नटसूत्र एक किताब है। और तीन नाम ये आते हैं, ये भी एक बड़ी पहेली है नाट्यशास्त्र की। आदि भरत का नाम कहीं आता है, वृद्ध भरत का भी नाम आता है, और भरत मुनि तो है ही हैं। तो भरत मुनि से इनका क्या रिश्ता है? क्या भरत मुनि के अलावा ये हैं आदि भरत और वृद्ध भरत, या भरत मुनि के आ, आ, के प्रति आदर के लिए ही आदि और वृद्ध उनके नाम के पहले लगा दिया है? ऐसा भी होता है कि वाल्मीकि को कवि भी कहते हैं और आदि कवि भी कहते हैं, और किसी को हम आदर के लिए बुजुर्ग हैं इसलिए वृद्ध उसके नाम के पहले जोड़ते हैं। तो ये समस्या है, इसका कोई समाधान नहीं हुआ है। और इनके नाम अलग-अलग भी मिलते हैं। कई लेखक जो नाट्यशास्त्र के बाद के हैं वो आदि भरत ने जैसा कहा, जैसा वृद्ध भरत ने कहा, तो उससे लगता है कि भरत मुनि का तो भरत मुनि के नाम से उल्लेख करते ही है, और आदि भरत और वृद्ध भरत उनके अलावा दो नाम ये देते हैं, तो इनकी भी किताबें रही होंगी। हो सकता है कि ये भरत मुनि के कुछ पहले हो चुके हों। बाकी इसके अलावा इनके बारे में जानकारी नहीं है। जैसा मैंने यहाँ लिखा है, कि मैसूर में एक टेक्स्ट है आदि भरतम, वो भरताचार्य प्रणीत आदि भरतम ये किताब का नाम है, भरत मुनि द्वारा प्रणीत आदि भरतम है किताब, ये मिलता है, लेकिन ये बहुत बात की किताब है और इसमें फोक फार्म्स जो है साउथ के, उन पर बहुत ज़्यादा चर्चा है और उस हिसाब से प्राचीन तो हो ही नहीं सकती है, बहुत बात की टेक्स्ट है। और जो इनको नाम जिन जो इनके बताते हैं उनमें से शारदा तनय तेरहवीं शताब्दी के हैं, जो वृद्ध भरत के नाम से अपनी किताब में भाव प्रकाश उनकी किताब है, बहुत ही महत्वपूर्ण किताब है भाव प्रकाश, और ये बड़े मौलिक आचार्य हैं शारदा तनय। तो उन्होंने पूरा एक प्रोज पैसेज उद्धृत किया कि आदि जैसा कि वृद्ध भरत ने कहा, लेकिन जो प्रोज पैसेज पैसेज उन्होंने उद्धृत किया है वो नाट्यशास्त्र में जो रससूत्र की व्याख्यान में गद्य है उसमें आ जाता है। तो ऐसा लगता है कि नाट्यशास्त्र जब संग्रहित किया गया तो वृद्ध भरत के जो पैसेजेस थे वो भी इसमें उन्होंने जोड़ लिए, और आदि भरत का अगर कोई रहा होगा टेक्स्ट तो वो भी उसमें जुड़ गए। और कोहल की कारिकाएं जो कोहल ने लिखी होंगी, कोहलियम नाट्यशास्त्रम जो कोहल की किताब थी, उसके भी पैसेजेस इसमें जुड़ गए। तो अभिनव गुप्त चूंकि बड़े आचार्य हैं, उनके पास ये मैनुस्क्रिप्ट सबके हैं, तो कई जगह वो बताते चलते हैं कि ये कारिका जो नाट्यशास्त्र की ये वास्तव में कोहल की लिखी हुई है, इसमें जुड़ गई है, जोड़ ली गई है। तो ये हुआ कि नाट्यशास्त्र एक स्टैंडर्ड टेक्स्ट ग्यारहवीं शताब्दी तक इस तरह का बन गया कि उसमें भरत मुनि के पहले के, भरत मुनि के समय के आचार्यों के कुछ साइटेशंस अगर जुड़ गए तो सब भरत मुनि का मान करके और पूरी टेक्स्ट एक मुकम्मल मान ली गई, और वो बाकी जो टेक्स्ट थी वो धीरे धीरे लुप्त भी होती गई, क्योंकि नाट्यशास्त्र से काम चल जाता है तो वही किसी तरह बचा रहा। यही बड़ी बात है क्योंकि नाट्यशास्त्र को ही बचाए रखना बड़ी समस्या थी, पांडुलिपियां सुरक्षित रखने की बड़ी समस्या थी। तो ये इस तरह से ये समस्या है कोहल और आदि भरत, वृद्ध भरत, इनको लेकर के अब हम आगे आते हैं। एक नाट्य सर्वस्व दीपिका एक किताब मिलती है, वो आपको अभी भी मिल सकती है, लेकिन वो उसका कहीं हिंदी अंग्रेजी में अनुवाद नहीं है। वो आदि भरत प्रणीत ऐसा उसमें मैनुस्क्रिप्ट में लिखा हुआ है, वो भी बहुत बात का ग्रंथ है, और उसी में अंदर कहा हुआ है कि मैं नारायणाचार्य आदि भरत प्रणीत नाट्यशास्त्र कारिका का संकलन कर रहा हूँ। कोई नारायण नारायणाचार्य थे चौदहवीं पंद्रहवीं शताब्दी में, उनके पास आदि भरतम नाम से पुरानी किताब कोई पोथी रही होगी, उसके आधार पर उन्होंने एक एडिट कर लिया टेक्स्ट कि मेरे काम की जो इसमें से कारिकाएं पैसेजेस हैं उनको लेकर के मैं एक टेक्स्ट अपने लिए बना लेता हूँ। तो वो मिलती है नाट्य सर्वस्व दीपिका, वो एक बिरला ओरिएंटल इंस्टीट्यूट उज्जैन में बना था, वहां से छपी थी।
और है, लेकिन उस वो भी बहुत बात का ग्रंथ लगता है और उसमें बहुत सारे लोकनाट्य आ गए हैं, नृत्य के फॉर्म्स आ गए हैं जो कि लेटर है। तो ये आदि भरत की समस्या है, लेकिन ये आचार्य हैं और रहे होंगे। अब थोड़ी सी बातें भरत मुनि के पीरियड के बारे में अगर आपको चर्चा न हुई हो तो मैं मोटी मोटी बातें कर देता हूँ। भरत मुनि करते हैं कोहल को, रूपक के अवान्तर भेद, हेमचंद्र ने उनको गेय रूपक कहा है और ये लक्षण इन गेय रूपकों के मिलते हैं। ये डांस ड्रामाज हैं, म्यूजिकल ओपेरा टाइप के हैं, दश रूपकों के अलावा उनको कहीं गेय रूपक भी कहा गया, कहीं नृत्य प्रबंध कहा गया, अभिनव गुप्त ने नृत्य प्रबंध कहा गया है, तो डांस ड्रामाज है और बाद में वो रूपक कहा गया तेरहवीं चौदहवीं शताब्दी के आसपास। तो इस तरह से कोहल का स्टेचर बहुत रहा कि कहीं कहीं भरत मुनि के लक्षणों से वो असहमति भी प्रकट करते हैं और ये आचार्य लोग उद्धृत करते हैं कि कोहल ने, भरत मुनि ने ये बताया, उन्होंने कहा कि नहीं ऐसा होना चाहिए, उसमें संशोधन उन्होंने किया है। उत्सृष्टि का अंक में दो अंक हो, हो सकते हैं ऐसा वो कहते हैं। भरत मुनि ने कहा कि ये एक अंक का नाटक है। इस तरह के बहुत सारे, क्योंकि उत्सृष्टि का अंक जो बाद में लिखे गए होंगे उनमें दो अंक हो सकते हैं, हुए हो, तो उन्होंने उसकी डेफिनेशन में अमेंडमेंट किया एक तरह से। तो इस तरह से शारदा तनय, इनको ये बहुत सारी जो कैटेगरीज हैं इनके संबंध में भी इनके मतों का उद्धृत उद्धरण देते हैं, साइट करते हैं, इनको उद्धृत करते हैं। बिंदु पताका, अंक लास्यांग, दशरूपक, प्रस्तार, विराम, इस तरह से अभिनव गुप्त बहुत सारी कैटेगरीज पर कोहल का मत उद्धृत करते हैं और बहुत आदर से करते हैं कि कोहल ने फिर ये बताया है, भरत मुनि तो बता ही गए थे, तो कितना रेस्पेक्ट इनका था। बहुत सारे आचार्यों को अभिनव गुप्त जो है डिसरेस्पेक्ट खुद फुली रिजेक्ट करते हैं, अनादर पूर्वक उनको एक तरह से अस्वीकार करते हैं, जिसमें कि बहुत महान आचार्य थे उद्भट, तो वो कहते हैं नहीं उद्भट का मत हम नहीं मानते हैं, और भरत मुनि का अनादर उसने किया है, ये सब वो कहते हैं। लेकिन ये कोहल के प्रति बड़ा is highly regarded, Abhinav Gupta जैसे बड़े महान दार्शनिक उसको बहुत आदर के साथ में कई जगह साइट करते हैं। तो ये कोहल के बारे में तो आपको जानना ही चाहिए।